जीत उसी को मिलेगी जो जीतने का दम रखता है, फिर ज़माना कुछ भी कहे हमें क्या फ़र्क पड़ता है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, आइए इसी के साथ आज के करंट अफेयर शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हैदराबाद मुक्ति दिवस। हैदराबाद मुक्ति दिवस अभी चर्चा में है। तो 17 सितंबर 1948 को हैदराबाद क्या हुआ, निजामों से मुक्ति पाया था। अगर बात किया जाए हैदरा, जो हैदराबाद है किसके तहत ये भारत में शामिल हुआ, तो याद रखिएगा ऑपरेशन पोलो के तहत। ऑपरेशन पोलो के तहत हैदराबाद भारत में क्या हुआ, शामिल हुआ। आइए और बात किया जाए हैदराबाद की, तो हैदराबाद की <clears throat> तेलंगाना की क्या है, राजधानी है। तेलंगाना के सीएम की बात करें तो याद रखिएगा के चंद्रशेखर राव। के चंद्रशेखर राव ये हैदराबाद के सीएम हैं। यहाँ के गवर्नर राज्यपाल की बात करें तो तमिल साई सौंदर राजन है। सौंदर्य राजन ये हैदराबाद के तेलंगाना के गवर्नर हैं। आइए कुछ और बात करते हैं हैदराबाद के उत्सव की। तो, तेलंगाना में सबसे पहला उत्सव मनाया जाता है बोनालू उत्सव, जो आपके हाल ही ग्रुप डी में एग्जाम में क्वेश्चन आया है कि बोनालू उत्सव कहाँ पे मनाया जाता है, तो याद रखिएगा तेलंगाना में। और बात करें तो यहाँ पे प्राणहिता, प्राणहिता पुष्करालु उत्सव मनाया गया है अभी हाल ही में तेलंगाना में। और इसकी बात करें तो ये दो, दो उत्सव इम्पोर्टेंट है। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बोनालू है, जो आपके रेलवे एनटीपीसी में भी आया था और रेलवे ग्रुप डी में भी आ चुका है। और बात करें अभी तेलंगाना में ही एनटीपीसी ने, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन ने सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा, सबसे बड़ा तैरता हुआ, तैरता हुआ सौर यंत्र स्थापित किया। सौर यंत्र क्या किया, स्थापित किया। और बात किया जाए यहीं हैदराबाद में ही थ्री डी मानव, थ्री डी मानव कार्निया को बनाया गया है। थ्री डी मानव कार्निया को बनाया गया है। और बात किया जाए हैदराबाद में, तो हैदराबाद में भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय भी खोला गया। वानिकी विश्वविद्यालय भारत का पहला कहाँ खोला गया, तो याद रखिएगा पहला वानिकी विश्वविद्यालय हैदराबाद में खोला गया। कुछ विश्वविद्यालय अभी लेटेस्ट में खोले जाएं, जैसे खेल विश्वविद्यालय आपके मेरठ में खो, आपके मेरठ उत्तर प्रदेश में खोला गया है। तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। एक पॉइंट और इसमें देख लीजिएगा, हैदराबाद मुक्ति दिवस की बात किया जाए तो इसका उद्घाटन किसने किया है, लेटेस्ट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा अमित शाह। भारत के जो गोलू मोलू हैं अमित शाह जी, अमित शाह ने, जिन्हें चाणक्य भी कहा जाता है, तो इन्होंने क्या किया है? भारत के गृह मंत्री हैं, गृह मंत्री हैं, इन्होंने क्या किया है? इसका उद्घाटन किया है। तो ये रहा आज का पहला क्वेश्चन। आइए दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, संपत्ति पंजीकरण को डिजिटल करने वाला राज्य कौन है? अब घर बैठे जमीन का लेखा जोखा और जमीन की लिखाई कर सकते हैं, तो ऐसा राज्य कौन सा है? तो याद रखिएगा महाराष्ट्र। संपत्ति के पंजीकरण को डिजिटल करने वाला पहला राज्य कौन सा है? महाराष्ट्र है। आइए डिजिटल की बात करते हैं, पेपरलेस की बात करते हैं। कुछ लेटेस्ट क्वेश्चन जो पेपरलेस से बार-बार एग्जाम में आ रहे हैं। तो अगर बात किया जाए पेपरलेस देश कौन सा बना, यहाँ पे पेपर की ज़रूरत नहीं है, तो पेपरलेस देश आपका है यूएई, यूनाइटेड अरब अमीरात। अगर पेपरलेस शहर की बात करें तो याद रखिएगा पेपरलेस शहर दुबई है। पेपरलेस शहर कौन सा बना? दुबई। अगर बात करें पेपरलेस विधानसभा कौन सा है तो याद रखिएगा पेपरलेस जो विधानसभा है ये आपका नागालैंड है। नागालैंड की राजधानी कोहिमा, ठीक है। आइए और बात करते हैं, पेपरलेस की बात किया जाए तो पेपरलेस मंत्रालय कौन सा बना है? तो याद रखिए कोयला मंत्रालय। कोयला मंत्रालय जो है ये पेपरलेस मंत्रालय बना है। भारत का पहला पेपरलेस हाईकोर्ट कौन सा बना है? तो ये भी याद रखिएगा भारत का पहला पेपरलेस हाईकोर्ट केरल बना है। और बात करें बजट की बात करें तो बजट जो है पेपरलेस बजट कौन सा देश पेश किया? तो याद रखिएगा भारत पेपरलेस बजट पेश किया है। और पेपरलेस राज्य बजट पेश कौन सा किया है? तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश। ये रहे आपके पेपरलेस से संबंधित कुछ क्वेश्चन। अगर बात किया जाए संपत्ति पर, अगर महाराष्ट्र के बारे में बात करें तो महाराष्ट्र की में यहाँ के सीएम कौन है? एकनाथ शिंदे। अभी यहाँ पे तख्ता पलटवार हुआ है तो एकनाथ शिंदे यहाँ के क्या बने हैं? सीएम बने हैं। अगर बात किया जाए यहाँ के राज्यपाल कौन है तो भगत सिंह कोश्यारी यहाँ के क्या हैं? राज्यपाल हैं। यहाँ के एक उत्सव मनाया गया, अभी मोस्ट इम्पोर्टेंट उत्सव है मारवत उत्सव। कहाँ पे मनाया गया? तो याद रखिएगा यहीं मनाया गया है। और यहाँ के एक उत्सव को, यहाँ के एक खेल को राजकीय खेल का दर्जा देने की बात कही गई है, दही हांडी खेल। दही हांडी खेल को राजकीय उत्सव देने आपका राष्ट्रीय खेल बनाने की बात कही गई है। और बात किया जाए महाराष्ट्र के बारे में तो महाराष्ट्र जो है चीनी का सबसे ज़्यादा उत्पादक करता है। चीनी का सबसे ज़्यादा उत्पादक, चीनी का उत्पादक राष्ट्र कौन, आपका राज्य कौन सा है? तो याद रखिएगा महाराष्ट्र सबसे ज़्यादा चीनी उत्पादक करता है। अगर वो अब वो पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा चीनी कहाँ पे बोया, सबसे ज़्यादा गन्ना कहाँ बोया जाता है, तो याद रखिएगा उत्तर प्रदेश। लेकिन चीनी उत्पादक कहाँ पे होती है, तो याद रखिएगा ये आपके महाराष्ट्र में।
सबसे ज़्यादा फल कहाँ पे होता है, फल उत्पादक राज्य कौन सा है तो आंध्र प्रदेश बताइएगा। सब्जी उत्पादक कौन सा है तो यूपी है। और मछली उत्पादक सबसे ज़्यादा कौन सा है तो याद रखिएगा तमिलनाडु है। तो ये चार चीज़ें आपको बार बार बताया जा रहा है। चीनी उत्पादक कौन सा हो गया तो महाराष्ट्र है। फल उत्पादक आंध्र प्रदेश, सब्जी उत्पादक याद रखिएगा उत्तराखंड सॉरी यूपी है। और मछली उत्पादक कौन सा है, तमिलनाडु है। तो ये रहा आज का दूसरा क्वेश्चन। आइए तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज के अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की बात कर लेते हैं। अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया गया 15 सितंबर को। 15 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय लोक दिवस मनाया गया। कौन मनाता है अगर आपसे पूछे तो याद रखिएगा संयुक्त राष्ट्र महासभा। संयुक्त राष्ट्र महासभा जो है ये आपका क्या मनाती है, आपका अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाती है महासभा। यहाँ पे एक शब्द आया है संयुक्त राष्ट्र महासभा की, तो संयुक्त राष्ट्र महासभा को विश्व की लघु संसद भी कहा जाता है। विश्व की लघु संसद, विश्व की लघु संसद कहा जाता है संयुक्त राष्ट्र महासभा को। अगर पूछे संयुक्त राष्ट्र महासभा का हेडक्वार्टर कहाँ है तो याद रखिएगा मैनहट्टन द्वीप, मैनहट्टन द्वीप में है, मैनहट्टन द्वीप। और ये द्वीप कहाँ पे है, न्यूयॉर्क में है। और न्यूयॉर्क कहाँ है तो याद रखिएगा अमेरिका में। और आगे बात किया जाए, अगर संयुक्त राष्ट्र महासभा की आधिकारिक भाषा की बात करें तो याद रखिएगा इसकी आधिकारिक भाषा कितनी है, छः है। अंग्रेजी है, चीनी है, रूसी है, फ्रांसीसी है और स्पेनी है, अरबी है। अगेन रिपीटेड बोल रहे हैं, अंग्रेजी, चीनी, रूसी, फ्रांसीसी और स्पेनिश और एक और भाषा अरबी। तो ये बातें याद रखिएगा, इसकी छह आधिकारिक भाषा है। अगर इसके अध्यक्ष की बात करें तो याद रखिएगा अब्दुल्ला शाहिद, अब्दुल्ला शाहिद इसके क्या हैं, अध्यक्ष हैं वर्तमान में। और बात किया जाए कब से हम ये मनाना शुरू किए थे अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस, तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस सबसे पहली बार कब मनाया गया, 2008 में। 2008 में अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस पहली बार मनाया गया। और संयुक्त राष्ट्र महासभा में कितने देश हैं तो याद रखिएगा एक सौ तिरानवे देश हैं। अगर यहाँ पे एक शब्द आया है लोकतंत्र, लोकतंत्र से क्वेश्चन बार बार आता है, इस लोकतंत्र की परिभाषा किसने दिया है तो याद रखिएगा अब्राहम लिंकन, अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति, पहले के राष्ट्रपति थे अब्राहम लिंकन ने क्या कहा है, परिभाषा दिया है किसका, लोकतंत्र की। क्या परिभाषा है, लोकतंत्र जनता की सरकार है, लोगों के द्वारा लोगों के लिए। लोकतंत्र क्या है, जनता की सरकार है, लोगों के द्वारा लोगों के लिए। तो याद रखिएगा ये परिभाषा है किसका, आपके लोकतंत्र की।
तो ये रहा आज के तीसरा क्वेश्चन। आइए आज के चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जो चौथा क्वेश्चन है, भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पंचायत कौन बना? थोड़ा सा और चर्चा कर लेते हैं कुछ दिवस की। देखिए दिमाग में आ गया, अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस आया है तो हम कुछ दिवस की भी चर्चा यहाँ कर लेते हैं। दिवस की चर्च अगर चर्चा करें तो याद रखिएगा 5 सितंबर को क्या मनाया गया। सितंबर महीने में जितने भी इंपॉर्टेंट दिवस हैं वो आपको बता देते हैं। 5 सितंबर को क्या मनाया गया? शिक्षक दिवस। 5 सितंबर को शिक्षक दिवस मनाया गया, याद रखिएगा। आगे बात करें 8 सितंबर को क्या मनाया गया? विश्व साक्षरता दिवस। 8 सितंबर को विश्व साक्षरता दिवस मनाया गया। 14 सितंबर को क्या मनाया गया? तो याद रखिएगा हिंदी दिवस मनाया गया है। 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया गया। और अभी याद रखिएगा, आप लोग कमेंट करके बताइएगा विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है और कब से पहली बार मनाना शुरू हुआ था और विश्व हिंदी सम्मेलन की पहली मीटिंग कहाँ पे हुई थी। ये तीन क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आइए आगे चलते हैं। आगे बात किया जाए तो अभी 16 सितंबर को क्या मनाया गया है? तो 16 सितंबर को याद रखिएगा विश्व ओजोन दिवस मनाया गया है। विश्व ओजोन दिवस मनाया गया है 16 सितंबर को, विश्व ओजोन दिवस। विश्व ओजोन दिवस की बात करें तो एक मीटिंग हुई थी 16 सितंबर 1900 आपके सत्तासी में, 16 सितंबर 1987 में, जिसे कहा जाता है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि बताइए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है, तो ओजोन से। और ये मॉन्ट्रियल कहाँ पे है, तो याद रखिएगा कनाडा में। और कनाडा की राजधानी ओटावा है। कनाडा की राजधानी क्या है? ओटावा है। और पहली बार विश्व ओजोन दिवस कब मनाया गया, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पंचानवे में पहली बार आपका क्या मनाया गया है, विश्व ओजोन दिवस मनाया गया था। तो ये रहा आज के तीसरे क्वेश्चन कंप्लीट हुए। आइए चौथे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, जो है भारत का पहला न्यूट्रल पंचायत, कार्बन न्यूट्रल पंचायत कौन सा बना है? तो याद रखिएगा भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल पंचायत बना है पल्ली गांव। कौन सा गांव? पल्ली गांव बना है। और ये पल्ली गांव कहाँ पे है, तो याद रखिएगा जम्मू कश्मीर में है पल्ली गांव। अब हम कार्बन न्यूट्रल की बात है, माने यहाँ पे कार्बन बिल्कुल नहीं है, जीरो परसेंट लोग कार्बन का यूज करते हैं। अगर आपसे बात करें कार्बन के कुछ लक्ष्य हैं, जीरो कार्बन के लक्ष्य हैं, दो तीन बता देते हैं। तो पहले है भारत ने कहा कि हम 2070 तक कार्बन फ्री हो जाएंगे। भारत का लक्ष्य है 2070 तक कार्बन फ्री हो जाना। और बात किया जाए चीन का क्या लक्ष्य है, चीन ने भी कहा है कि हम 2060 तक कार्बन फ्री हो जाएंगे। उन्होंने और देश देखिएगा, रेल मंत्रालय ने यह भी कहा है कि हम 2030 तक बिल्कुल कार्बन जीरो उत्सर्जन करेंगे, रेल मंत्रालय का एक दावा है। और मुंबई ने भी कहा है कि हम 2000 I think 50 तक ये कार्बन फ्री हो जाएगा, ये बातें आप याद रखिएगा। आइए अगले क्वेश्चन की ओर, अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। एक ऐसा राज्य भी है जिन्होंने क्या कहा, सी फ्री खेती की बात बोला है। सी फ्री खेती का मतलब कार्बन फ्री खेती। कौन सा देश राज्य ऐसा है जो कार्बन फ्री खेती करेगा? तो याद रखिएगा कार्बन फ्री खेती करने वाला जो आपका राज्य है वो है केरल। कार्बन फ्री खेती करने वाला जो है राज्य है वो है केरल। आइए कुछ और भी आगामी लक्ष्य है भारत की, उनकी चर्चा हम कर लेते हैं। तो पहला आगामी लक्ष्य की बात करें तो याद रखिएगा हर घर, हर घर में नल, हर घर में नल और जल, ये कब तक हो जाएगा? तो याद रखिएगा भारत ने लक्ष्य बनाया है 2024 तक। हर घर नल और जल या स्वच्छ जल की आपूर्ति कब तक हो जाएगी? 2024 तक। और अगर आपसे बात किया जाए तो ये इम्पोर्टेंट है, एच I V AIDS को, एच I V AIDS को ख़त्म करने का लक्ष्य रखा गया है कब? तो 2030 तक एच I V AIDS को ख़त्म करने का लक्ष्य रखा गया है। आइए कुछ और बात करते हैं। टीबी को ख़त्म करने का लक्ष्य, टीबी का मतलब क्षय रोग, इसको ख़त्म करने का लक्ष्य कब तक रखा गया है? तो याद रखिएगा जो टीबी है भारत से 2025 तक मुक्त करने की बात कही गई है। और आगे बात करते हैं दो तीन बातें। भारत की अर्थव्यवस्था को ट्रिलियन बनाने की, पाँच ट्रिलियन बनाने की, पाँच मिलियन ट्रिलियन बनाने की ये व्यवस्था है कब तक? पाँच मिलियन, पाँच सॉरी पाँच ट्रिलियन, पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनाने की आपकी लक्ष्य है 2024-25 के, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है ये। सभी गांव को ऑप्टिकल फाइबर बिछाना है, सभी गांव में ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का लक्ष्य रखा गया है कब तक? तो याद रखिएगा ऑप्टिकल फाइबर बिछाने का लक्ष्य ये भी आपका है 2025 तक। अब स्पेस नहीं है, आगे की आगामी लक्ष्य की चर्चा अगले टर्न पे करेंगे। तो ये रहा आज का हमारा चौथा क्वेश्चन। आइए हम पांचवें क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आज के। पांचवा क्वेश्चन हमारा कहता है विश्व जल कांग्रेस मेजबानी। देखिएगा विश्व जल कांग्रेस की मेजबानी कौन करेगा? तो याद रखिएगा विश्व जल कांग्रेस की जो मेजबानी है ये कौन करेगा? तो याद रखना विश्व जल कांग्रेस की मेजबानी डेनमार्क कर रहा है। कौन कर रहा है? डेनमार्क। डेनमार्क की राजधानी अगर आपसे कोई पूछ ले तो याद रखिएगा कोपेनहेगन है। कोपेनहेगन जो है डेनमार्क की क्या है? राजधानी है। इसकी मुद्रा की बात कर लेते हैं तो याद रखिएगा क्रोना, डेनिश क्रोना इसकी क्या है? मुद्रा है।
कोरोना नहीं कोरोना है, याद रखिएगा। और हम बात करते हैं विश्व जल की चर्चा हुई है तो जल के बारे में तो चर्चा जायज़ है। अगर आपसे जल की चर्चा कर लें तो याद रखिएगा सबसे पहले जल पुरुष, भारत के जल पुरुष कौन कहलाते हैं? तो याद रखिएगा राजेंद्र सिंह को जल पुरुष कहा जाता है, राजेंद्र सिंह को जल पुरुष कहा जाता है। और बात करें नर्मदा बचाओ आंदोलन, नर्मदा बचाओ आंदोलन की बात करें, नर्मदा बचाओ आंदोलन की बात करें तो इसकी शुरुआत किसने किया? तो याद रखिएगा नर्मदा बचाओ आंदोलन ये शुरुआत किए थे बाबा आमटे, बाबा आमटे। इसके प्रणेता मेन थे मेधा पाटेकर, मेधा पाटेकर हैं, याद रखिएगा। और अगर आपसे बात करें मिट्टी बचाओ आंदोलन, मिट्टी बचाओ आंदोलन ये किसने शुरू किया था? मिट्टी बचाओ आंदोलन, तो याद रखिएगा मिट्टी बचाओ जो आंदोलन है इसकी शुरुआत भी बाबा आमटे ने किया है। बाबा आमटे, बाबा आमटे मध्य प्रदेश में किए थे। बाबा आमटे की बात करें तो इनको आधुनिक गांधी कहा जाता है, बाबा आमटे को आधुनिक गांधी कहा जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। बाबा आमटे को आधुनिक गांधी कहा जाता है। आइए कुछ और आगे बात करते हैं चिपको आंदोलन की, जो ग्रुप डी का तो फेवरेट बन चुका है, तीन चार शिफ्टों में आ चुका है। चिपको आंदोलन की, जो चिपको आंदोलन है इसकी शुरुआत याद रखिएगा 1973 में किया गया। अगर पूछे किसके द्वारा तो याद रखिएगा चंडी प्रसाद भट्ट द्वारा, चंडी प्रसाद भट्ट द्वारा किया गया और सुंदरलाल बहुगुणा, सुंदरलाल बहुगुणा द्वारा किया गया है। कब किया गया था? 1973 में। कहाँ? तो चमोली जिला उत्तराखंड में, चमोली जिला उत्तराखंड में किया गया है, ये बात याद रखिएगा। अगर आपसे बात करें एक चिपको है एक अप्पिको है, अप्पिको आंदोलन की बात करें तो ये कब शुरू किया गया? तो याद रखिएगा जो अप्पिको आंदोलन है इसकी शुरुआत उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी और इसके जो नेता हैं श्री पांडुरंग हेगड़े हैं। श्री पांडुरंग जो हेगड़े हैं ये क्या किए थे, इस आंदोलन की क्या किए, शुरुआत किए थे। कहाँ पे? कर्नाटक में। इंपॉर्टेंट है, कहाँ पे किए थे? कर्नाटक में। आइए कुछ और बात कर लेते हैं, जैसे कुछ इंपॉर्टेंट बात कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट है वैज्ञानिक अवार्डों की चर्चा इस यहाँ पे कर लेते हैं, क्योंकि जो बार-बार ग्रुप डी में एग्जामों में बार-बार पूछे जा रहे हैं। तो हम पहला अवार्ड की चर्चा करें अगर, तो याद रखिएगा पहला अवार्ड हमारा है scientist, scientist of the Year award, scientist of the year award की बात करें तो ये डीआरडीओ द्वारा दिया जाता है, इम्पोर्टेंट है। किसको मिला है? तो ये मिला है हेमंत कुमार पांडे को। हेमंत कुमार पांडे को scientist of the year, sorry दिख नहीं रहा है, ये दिखा ये तो scientist of the year award किससे मिला है? तो हेमंत कुमार पांडे को। इन्होंने बहुत सारी दवा बनाई है, इसके लिए हर्बल दवा इन्होंने बनाई है बहुत सारी। और बात कर लेते हैं, अगर बात किया जाए doctor A P J A P J Abdul Kalam, doctor A P J Abdul Kalam award किसे मिला है? तो याद रखिएगा doctor A P J Abdul Kalam वैज्ञानिक अवार्ड है, किसे मिला है? तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा doctor Amit Kesarwani, doctor Amit Kesarwani, doctor Amit Kesarwani को याद रखिएगा डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम वैज्ञानिक अवार्ड मिला है, याद रखिएगा। और इन्होंने क्या किया है? इन्होंने कृषि विज्ञान के क्षेत्र में बहुत सारा योगदान दिया है। कृषि विज्ञान स्पेशली किसमें? कृषि विज्ञान के क्षेत्र में। ये दवा बनाए, हर्बल दवाएं बहुत सारे बनाए हैं, हर्बल दवा बनाए और ये कृषि विज्ञान के क्षेत्र में विशेष योगदान दिए हैं, इसलिए doctor APJ Abdul Kalam award किसे मिला है? डॉक्टर अमित केसरवानी को। आइए कुछ और बात कर लेते हैं। अगर बात किया जाए young geo specialist specially specialist scientist award किसे मिला है? तो याद रखिएगा young geo specialist scientist award किसे मिला है? तो ये मिला है, याद रखिए, रूपेश गोयल को। रूपेश गोयल को मिला है ये यंग आपका स्पेशलिस्ट साइंटिस्ट पुरस्कार किनको मिला है? रूपेश गोयल। ये कहाँ के हैं? याद रखिएगा आईआईटी कानपुर, आईआईटी कानपुर के हैं। आइए कुछ और बात कर लेते हैं। अगर बात किया जाए, एक अवार्ड और है जो बार-बार एग्जामों में आ रहा है, याद रखिएगा ये अवार्ड है व्हिटली अवार्ड। जी हाँ, याद आया, व्हिटली अवार्ड है। ये 2022 में किसको मिला है? तो याद रखिएगा ये दो श्रेणी में अवार्ड मिला है। तो ये अवार्ड मिला है अभी वर्तमान में चारुदत्त, चारुदत्त मिश्र को मिला है। चारुदत्त मिश्र को ये अवार्ड मिला है और किसके लिए मिला है? तो याद रखिएगा हिम तेंदुआ संरक्षण के लिए, हिम तेंदुआ संरक्षण के लिए मिला है। और यहाँ से ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि हिम तेंदुआ संरक्षण पार्क कहाँ बना? तो उत्तराखंड में बना है, याद रखिएगा। चारुदत्त मिश्र को मिला है। और याद रखिएगा जो व्हिटली अवार्ड है इसे ग्रीन ऑस्कर अवार्ड भी कहा जाता है। ग्रीन ऑस्कर अवार्ड पूछ ले किसे कहा जाता है? तो व्हिटली अवार्ड को ग्रीन ऑस्कर अवार्ड भी कहा जाता है। अगर आगे बात किया जाए, जैसे अगला अगले अवार्ड की बात करें सुभाष चंद्र बोस, यहाँ लिखते हैं, देख लीजिएगा, सुभाष चंद्र बोस, सुभाष चंद्र बोस सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन, ये भी आपके ग्रुप डी और एनटीपीसी दोनों में आया था। आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 की बात करें तो ये किसे मिला है? तो याद रखिएगा ये दो श्रेणी में मिलता है, एक व्यक्तिगत और एक संस्था को। तो अगर व्यक्तिगत श्रेणी में पूछे, सॉरी दिख नहीं रहा, देखिएगा व्यक्तिगत श्रेणी में अगर पूछे किसे मिला तो याद, व्यक्तिगत का मतलब आदमी, किसी सिंगल आदमी को, नाम याद रखिए विनोद, विनोद वर्मा को मिला है, विनोद वर्मा को मिला है। और संस्था, कौन सी संस्था को मिला है? तो याद रखिएगा संस्था का नाम है गुजरात, गुजरात आपदा प्रबंध संस्थान, प्रबंधन, प्रबंधन, थोड़ा ये देखते रहिएगा, प्रबंधन संस्थान, प्रबंधन संस्थान को मिला है। तो ये अवार्ड आप याद रखिएगा, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 किसे मिला? तो व्यक्तिगत श्रेणी में विनोद वर्मा को मिला है। और बात करें संस्था में गुजरात आपदा प्रबंधन संस्थान को मिला है। थोड़ा राइटिंग पे ज़्यादा फोकस मत कीजिएगा, हम ये जो आपको कंटेंट दिया जा रहा है आप इस पे बात कीजिएगा। कंटेंट में अगर कोई भी कमी है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हम उस कंटेंट उस कमी को दूर करने की कोशिश करेंगे। आइए और बात कर लेते हैं। अगर आपसे बात किया जाए, अगर आपसे बात किया जाए एक अवार्ड सुभाष चंद्र बोस की बात हो जाए तो एक इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, नेताजी। ये तो है सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार है। एक अवार्ड होता है नेताजी पुरस्कार। नेताजी पुरस्कार की बात करें 2022 में किसे मिला? तो नेताजी जो पुरस्कार है ये अभी पहली बार शुरू हुआ है नेताजी पुरस्कार 125वीं जयंती पर सुभाष चंद्र बोस के। याद रखिएगा ये मिला है आपके जापान के पूर्व प्रधानमंत्री थे, जापान के पूर्व पीएम, जापान के पूर्व पीएम याद रखिएगा, वर्तमान में तो किसी दो हैं, किसीदा नाम से पता है, किसीदा, किस प्लस दा, किस दा। जापान के जो पीएम हैं तो ये मिला है याद रखिएगा शिंजो अबे को। देखिएगा ये पढ़ने का तरीका है, थोड़ा याद रखने का, नहीं तो फिर कोई अपने ये मजाक बातों को सीरियस मत लीजिएगा। शिंजो अबे को मिला है याद रखिएगा नेताजी पुरस्कार 2022। सुभाष चंद्र बोस आपदा भी हमने आपको चर्चा कर दिए। आइए कुछ एक दो अवार्ड की और चर्चा कर लेते हैं। ग्रीन ऊर्जा अवार्ड किसे मिला है? ग्रीन ऊर्जा अवार्ड, ग्रीन ऊर्जा अवार्ड की बात करें तो ये किसे मिला है? तो याद रखिएगा ग्रीन ऊर्जा award I R E D A को मिला है। ये इंपॉर्टेंट है, I R E D O के मिला है, भारतीय चैम्बर बैंक ऑफ कॉमर्स को मिला है। कुछ और बात कर लेते हैं, बार बार एग्जाम में आ रहा है, नीना गुप्ता को कौन सा पुरस्कार मिला है? तो याद रखिएगा ये इनको गणित के क्षेत्र में पुरस्कार मिला है नीना गुप्ता को। और बात कर लेते हैं एबल पुरस्कार की बात करें तो एबल पुरस्कार जो है गणित का नोबेल कहलाता है। एबल कहाँ स्पेस ये देख लीजिए, यहाँ लिख लेते हैं एबल पुरस्कार।
एबल पुरस्कार किसे मिला? तो याद रखिएगा आपका जो रा, रामानुजन पुरस्कार है वो नीना गुप्ता को मिला था, जो तीन या दो बार आपके ग्रुप डी में आ चुका है। अगर बात करें एबल पुरस्कार की, जो मैथ का क्या कहलाता है, यानी गणित का नोबेल कहलाता है, तो ये अवार्ड मिला है, याद रखिएगा आपके अमेरिकी गणितज्ञ हैं डेनिस पार्नेल को। डेनिस पार्नेल को ये मिला है अवार्ड, किनको? डेनिस पार्नेल को मिला है गणितज्ञ अवार्ड, याद रखिएगा। और इसे एबल अवार्ड को क्या कहा जाता है? गणित का नोबेल कहा जाता है। बात क्लियर है? आइए और आगे दो तीन बात करते हैं। देखिएगा जो एबल आपके जो नोबेल पुरस्कार है, थोड़ी सी नोबेल की भी लगे हाथ चर्चा कर लेते हैं। नोबेल की चर्चा, जी, नोबेल की पुरस्कार की चर्चा कितने क्षेत्र में नोबेल दिया जाता है? तो याद रखिएगा छह क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। पहला क्षेत्र हो जाएगा आपका चिकित्सा, दूसरा हो जाएगा अर्थशास्त्र, अर्थशास्त्र, तीसरा हो जाएगा आपका भौतिकी, चौथा हो जाएगा रसायन, पांचवा हो गया चिकित्सा अर्थशास्त्र भौतिकी रसायन, अगला हो जाएगा शांति, और एक छठवां बचा है जो आपको कहा जाता है जो किताबों उताबों के लिए साहित्य के क्षेत्र में। तो ये याद रखिएगा छह क्षेत्र में दिया जाता है। और नोबेल पुरस्कार की शुरुआत पहली बार कब हुई थी? तो 1901 में नोबेल पुरस्कार की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। किनके नाम पे? अल्फ्रेड नोबेल के नाम पे, जिन्होंने डायनामाइट की क्या किया था, खोज किए थे, डायनामाइट की खोज किए थे ये। और बात करें कि, कि आपका जो इसमें अर्थशास्त्र वाला अवार्ड है ये उन्नीस सौ उनहत्तर से शुरू हुआ था। उन्नीस सौ उनहत्तर से अर्थशास्त्र के क्षेत्र की पुरस्कार की क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी। तो आज के लेक्चर में इतना। अगर इस लेक्चर में कहीं कोई कमी रह गई हो तो उसे आप कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। और हमने आपको दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन पूछे थे। पहला क्वेश्चन पूछे हैं, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, ये पहली बार कब मनाया गया, विश्व हिंदी सम्मेलन कहाँ हुआ था, इसे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लेक्चर में इतना सा, आगे मिलते हैं कल नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए thank you, bye.